जय श्री राधे। आप सभी को करवा चौथ के व्रत की बहुत बहुत शुभकामनाएं। पतिव्रता करवा धोबिन की कथा। पुराणों के अनुसार करवा नाम की एक पतिव्रता धोबिन अपने पति के साथ तुंगभद्रा नदी के किनारे स्थित गांव में रहती थी। उसका पति बूढ़ा था और निर्बल था। एक दिन वह नदी के किनारे कपड़े धो रहा था, तभी अचानक से एक मगरमच्छ वहां पर आया और धोबी के पैर को अपने दांतों से दबाकर यमलोक की ओर वो ले जाने लगा। वृद्ध पति यह देखकर घबरा गया। तब उससे कुछ कहते नहीं बना तो वह करवा करवा कहकर अपनी पत्नी को पुकारने लगा। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, कमेंट में जय श्री राधे जरूर लिखिए। पति की पुकार सुनकर धोवन करवा वहां पहुंची तो मगरमच्छ उसके पति को यमलोक पहुंचाने ही वाला था। तब करवा ने मगर को कच्चे धागे से बांध दिया और मगरमच्छ को लेकर वो यमराज जी के द्वार पर पहुंच गई। उसने यमराज जी से अपने पति की रक्षा करने के लिए गुहार लगाई और बोली, हे भगवान, मगरमच्छ ने मेरे पति के पैर को पकड़ लिया है, आप मगरमच्छ को इस अपराध के दंड स्वरूप नरक में भेज दीजिए। करवा की ये पुकार सुनकर यमराज जी ने कहा, अभी तो मगर की आयु शेष है, मैं उसे अभी यमलोक नहीं भेज सकता। इस पर करवा ने कहा कि अगर आपने मेरे पति को बचाने में मेरी सहायता नहीं की तो मैं आपको श्राप दूंगी और नष्ट कर दूंगी। यमराज जी उसकी तरफ देखने लगे। करवा का साहस देखकर यमराज जी भी डर गए और मगर को यमपुरी उन्होंने भेज दिया। साथ ही करवा के पति को दीर्घायु होने का उन्होंने वरदान भी दे दिया। इस पर तब से कार्तिक कृष्ण की चतुर्थी को करवा चौथ का व्रत का प्रचलन प्रचलन है, जिसे इस आधुनिक युग में भी महिलाएं अपनी पूरी शक्ति और भाव के साथ करती हैं और भगवान से अपने पति की लंबी उम्र की वो कामना करती हैं। पूरे दिन वो निर्जला व्रत रहकर पति की आयु के लिए कामना करती हैं। तो ये व्रत हमारे पुराणों में भी मिलता है, जो प्राचीन काल से ये चला आ रहा है। आप सभी को करवा चौथ की बहुत बहुत शुभकामनाएं। माँ भगवती आपके जीवन में खूब खुशहाली दे, आपके पति की आयु लंबी करे और आपका आपसी प्रेम बनाए रखे। जय श्री राधे।